नमस्कार, मैं अनिता और आप देख रहे हैं मून सिटी निउस और भारी दिनेश कुमार ने कहा कम उम्र के टोटो चलाने वाले लर्के पर पड़े का जुर्माना अवैड इस रिक्षों चाल के खिलाफ कारवाई की जाएगी और इस रिक्षा होगा जप्त बताते चले की कठिहार सहर के कोने कोने में इस रिक्षा की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है जिससे जाम की भी समस्या उत्पन हो जाती है कई लर्के अवैड तरीके से भी इस रिक्षा चला रहे हैं जिससे आए दिन घटनाए होती रहती है ना ही यातायात नियमों की जानकारी है और ना ही ड्राइविंग लैसेंस फिर भी कठिहार के सरकों पर शैकरो इस रिक्षा नजर आ जाएगा जिसकी मर्जी जहां खड़ा कर दे रोज कहीं न कहीं पलटते हैं टोटो रिक्षा कर लोगों की जा चुकी है जान फिर भी नियमों को ताक पर रखकर चलाते हैं टोटो इस रिक्षा के खिलाफ मिल रही लगातार सिकायते सरकों पर दोरने वाले अवैद इस रिक्षा चालोकों पर सिकंचा कसा जाएगा पडिवहन विभाग को लगातार मिल रही थी सिकायते अब कटिहार में गैर कानुरी रूप से चल रहे इस रिक्षा को जब्त किया जाएगा यातयाद प्रशासन ने लगातार घटनाओं के बाद अप कि आभी दो साल से चला रहे हैं कितना उमर है अपको डोटो सबकी संख्याथ हो यहां पर बहुत जादा हो गई यह कटियार में और देख रहे हैं कि छोटे-चोटे बच्चे लोग भी चला रहे हैं जो मतलब बहुत रिस्की है मतलब जो देखते हैं लोग मतलब धक्का मार देते हैं भाई को एक में तो छोटे बच्चे लोग को नहीं चलाना चीए पूरी सहर में उसमें टोटो पलड जाती है उस बच्चे को भी कुछ हो सकता है भगवान न करे कुछ हो लेकिन छोटा बच्चा ना चलाएं उनके माता पिता से हमको प्रवाई की जाएगी उसावधान रहे है नहीं तो उनलो का चलान काफी नमांगा परेगा एक जो जिनकी उम्र अथारों से कम है उनकी पाइन परची सिगार करती जाएगी नहीं तो प्रम इन जाएगी सब्सक्राइब करवाई की जाएगी जातारा को जैसे हुए जॉब हुम्र किलर के सावधान रहे है ने तुम्र करवाई की जाएगी उनको डंच किया जाएगा